से लुटेरे जो लोग होते हैं ना, वो बहुत अच्छी से बहुत तेज़ी से इकट्ठे होते हैं, क्योंकि लूट की योजना बनाते हैं। जब मंदिर हम बनाए तो हम नहीं चलाएँगे भाई मंदिर, तुम कहाँ से आ जाते? मूर्ति हमने बनाई, ब्राह्मणवादी लोगों ने डाल दिया है, जातियों में इतनी फूट डाल दिया है कि एक जातियाँ जो पहले एक खटिए बैठ कर बात करती थी, आज उनमें बात नहीं हो रही है। जो देश की समस्या है, देश की समस्या उसमें सबसे ज़्यादा भुक्तभोगी कौन है? जो मार्जिनलाइज सेक्शन, जो वंचित समाज के लोग हैं, S C S T O B C minority के लोग हैं, सबसे ज़्यादा परेशानी, सबसे ज़्यादा पीड़ा, सबसे ज़्यादा गरीबी की वंचना, अगर भुखमरी की वंचना, अशिक्षा की वंचना, रोजी रोजगार की तंगी की वंचना जो है, यही समाज झेल रहा है, क्योंकि संख्या में समाज ज़्यादा है। इस देश में बहुसंख्यक आबादी S C S T O B C minority की है। तो अगर, अगर, अगर बेरोजगारी होगी तो सबसे ज़्यादा चपेट किस पर पड़ेगी? यही समाज होगा। अगर मान लीजिए कोरोना आया तो सबसे ज़्यादा अगर मरे लोग तो किसमें? इससे मरे जो है। त्रासदी कोई भी देश में आएगी तो इसी से होगा। दूसरी चीज़ है रिजर्वेशन का, अभी ई डब्ल्यू एस रिजर्वेशन आया, आपने 10% वो समुदायों को रिजर्वेशन दिया है जो समुदाय सदियों से भारत के हर महकमे में, चाहे वो मंदिर हो या फिर जो है आपके संस्थान हो, चाहे जुडिशरी हो, चाहे आपका विश्वविद्यालय हो, रोजगार हो, कारपोरेट हो, वाणिज्य हो, हर महकमे में ओवर रिप्रेजेंटेड, वो 15% है लेकिन 90% उनकी भागीदारी है। तो उसको सुप्रीम कोर्ट ने 10% रिजर्वेशन को वैलिड किया, वैध कहा। लेकिन सदियों से जो बैकवर्ड समाज है, ओबीसी समाज, जिसकी आबादी एक 1931 के हिसाब से बावन परसेंट है, उसको सत्तीस सत्ताईस परसेंट में महदूद रखा गया, सीमित करके रखा गया। तो ये हकदारी आंदोलन ये भी है कि जाति जनगणना करा के जिन जातियों की जो आबादी है उसके हिसाब से उनका न्याय किया जाए, संस्थानों में, हर महकमों में सत्ता और संसाधनों पर उनकी डिस्ट्रीब्यूशन किया जाए और उनका जितना हक बनता है वो लेजिटिमेट शेयर उनको मिलता है जो कॉन्स्टिट्यूशन कहता है। तो ओबीसी को 27 से बावन परसेंट का जो है जो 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 भागीदारी है उन सुनिश्चित किया जाए। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अब इंदिरा साहनी के जजमेंट का जो बार कोड था उसको तोड़ दिया है, तो यह ओबीसी के लिए एक रास्ता खुल गया है। तो हमें आपने 10% दे दिया जो है गरीब को। अब गरीब कौन है ये भी तय नहीं है। जैसे उन्होंने कहा कि हम आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों की बात कर रहे हैं, अब आर्थिक रूप से पिछड़े तो सब है, उसमें अगर आर्थिक रूप से पिछड़े आर्थिक आधार होता तो बताइए तीन ही चार जाति उसमें क्यों है, बाकी जो हजारों जातियां वो उससे वंचित क्यों हैं? इसका मतलब ये आर्थिक आधार पर रिजर्वेशन नहीं है, ये जाति आधारित रिजर्वेशन है जिसको आर्थिक आधार का मुलम्मा पहना करके देश की जनता को भ्रमित किया जा रहा है, खास करके S C S T O B C minority के लोगों को। दूसरा ये है कि भाई जो प्राइवेट सेक्टर है, आने वाले दिनों में आपका जो अर्थव्यवस्था है अब जो है मिश्रित अर्थव्यवस्था से पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की तरफ भारत जा रहा है। चाहे CONGRESS का रिजीम रहा हो या भाजपा का रिजीम, एफ डी आई आ रही है, निवेश हो रहा है, विदेश की कंपनियाँ आ रही हैं, तो वो विदेश की कंपनियाँ जिस तरीके से अमेरिका, ब्रिटेन में जो है अफर्मेटिव एक्शन का फार्मूला लागू हुआ है, उसी तरीके से जो यहाँ का जितना उद्योग धंधे लग रहे हैं, जितना कारपोरेट लग रहा है, जितनी इंडस्ट्री लग रही है, उस इंडस्ट्री में वहाँ के लोकल्स जो हैं, जो यहाँ के मूल निवासी जिसको कहा गया या जो यहाँ के S C S T O B C minority हैं, उनकी हकदारी उन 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 उद्योग धंधों में, उन रोजी रोजगार के जो जो संभावनाएँ खुल रही हैं, उन रोजी रोजगार के संभावनाओं में इनकी भागीदारी सुनिश्चित हो, ताकि इनकी आने वाली पीढ़ियाँ इकोनॉमिक रूप से सक्षम हो, तकनीकी रूप से सक्षम हो, और जितने रोजी रोजगार देश में लगाए जा रहे हैं, विकसित किए जा रहे हैं, उसमें इनका हक बांट के दिया जाए। ये नहीं कि सिर्फ वादे किए जाएं, वह बांट के हक का मतलब है जैसे कि इस देश में महिला रिजर्वेशन की बात आई तो ये बोला गया कि भाई महिला रिजर्वेशन में किस महिला की, तो जो S C S T O B C की महिलाएं हैं उनका जब भी हो तो उनको बांट दिया जाए, पहले से उनका हक सुनिश्चित कर दिया जाए। उसी तरह हम चाह रहे हैं कि जो भी रोजगार आ रहे हैं, जो भी कंपनियाँ आ रही हैं, वो अपने यहाँ फार्मूला लागू करें। और सरकार, ये जो सेंटर की सरकार है, चाहे किसकी भी सरकार हो, इस समय तभी जो है भाजपा की नीति गठबंधन है, एनडीए की सरकार है, इन सरकार के जो, जो नेता हैं, जो रहनुमा हैं, इनसे हम लोगों की भी मांग है कि जितने भी कारपोरेट लग रहे हैं, जितने भी उद्योग धंधे भारत में लग रहे हैं, उन उद्योगों में, उन आर्थिक संसाधनों में S C S T O B C minority के लोगों की भागीदारी सुनिश्चित की जाए। ये हमारा मांग है, ताकि आने वाली पीढ़ी एक अच्छा जो है एक व्यवस्थित और जो है गरिमापूर्ण जीवन जिए, जो भारत के संविधान में जिसका प्रॉमिस किया गया है। एक तो ये है। दूसरा, जो शिक्षा और स्वास्थ्य है उसको जो है प्राइवेटाइजेशन से दूर रखा जाए, उसको फ्री किया जाए, एसेसिबल फॉर ऑल किया जाए। ये ना हो कि आप मेदांता में बड़े-बड़े लोग जो है अपना इलाज करा लें और गरीब आदमी जो है सरकारी अस्पताल में उसको, आ, उसको समझ लीजिए, इलाहाबाद में एक हॉस्पिटल का खबर आई थी कि प्लेटलेट के नाम पर पल्पी का जूस उसको चढ़ा दिया गया और उसकी डेथ हो गई। तो ऐसा, ऐसा जो है किसके साथ हुआ? किसी अमीर आदमी के साथ तो नहीं हुआ। और अमीर आदमी मेदांता में जा कर के, मैक्स में जा कर के इलाज करा सकता है, हमारे गरीब लोग कहाँ जाएंगे? तो ये जो गरीब के नाम पर तुमने आरक्षण दिया और गरीबी के नाम पर ट्रीटमेंट कैसे हो रहा है हमारा? गरीबी के नाम पर स्वास्थ्य नहीं मिलता, गरीबी के नाम पर शिक्षा नहीं मिलती। तीसरा, एक बड़ा वर्ग आया है जो पिछड़ों का, आदिवासियों को, जो उच्च शिक्षा में, उच्च शिक्षा में आज वो पीएचडी कर लिया है, तैयारी कर रहा है, यूपीएससी की सीटें कम कर दे रहे हैं, रिसर्च की सीटें कम कर दी गई नहीं, नया नया फार्मूला बना दिया कि एक प्रोफेसर चार ही रिसर्च कराएगा, एसोसिएट प्रोफेसर आपको तीन ही कराएगा, असिस्टेंट प्रोफेसर दो ही रिसर्च कराएगा। तो बहुसंख्यक आबादी हायर एजुकेशन जो अभी आना ही शुरू हुआ, और ओबीसी के लिए तो 2010 में पहली बार यूनिवर्सिटी के दरवाज़ा खोले गए। तो अभी 12 साल में तुमने दरवाजे ही बंद कर लिए। जब हमने पढ़ना शुरू किया तुमने दुकान उठा लिया अपनी, कब इनको रास्ते बंद कर दिए, सीटें लिमिट कर दी, प्रोफेसरों को तुमने सीटें कम कर दी। तो जो प्रोफेसर आज के डेट में रिसर्च भी कराना चाहे तो चार स्टूडेंट से ज़्यादा रिसर्च नहीं करा सकता अपने अंडर में। तो ये जो ये जो षड्यंत्र रचा जा रहा है उच्च शिक्षा से वंचित करने का, इसको सरकार दूर करे। इसी के लिए हकदारी अधिवेशन है और इसका जो थीम है वो यही है कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। हिस्सेदारी का मतलब है कि भाई आपका अगर चार परसेंट आबादी है तो मैं कह रहा हूँ कि इसे एक, एक नारा चलाया जा रहा है, ये एक मुहिम चलाई जा रही है बहुत ही कि कुछ जातियाँ हैं जो अपने अप, सारा हक खा ली हैं, तो आप उस जातियों का डाटा है, कोई हक है कि उन्होंने अपने हक से ज़्यादा खा लिया? अगर वो दस परसेंट हैं देश की, उनकी आबादी देश की पंद्रह परसेंट है, क्या पंद्रह परसेंट की आबादी वो सत्ता में, संसाधनों में, लैंड हो, आपका मीडिया हो, कारपोरेट हो, उद्योग धंधे हो, यूनिवर्सिटीज़ हो, हॉस्पिटल्स हो, आपकी ब्यूरोक्रेसी हो, इसमें हैं? अगर नहीं है, सरकार ये क्लेम नहीं कर पा रही है, तो ये जो तकनीकी के माध्यम से, मीडिया के माध्यम से, जो कारपोरेट घरानों की मीडिया है, आप लोगों की भाई वैकल्पिक धारा की मीडिया है, आप लोगों ने उन सवालों को उठाया जिनके सवालों से आम जो मेन स्ट्रीम तो नहीं कहना चाहिए, एक तरीके कारपोरेट बैक्ड मीडिया जो है उसको उठाती रही है। तो हम चाह रहे हैं कि एक ऐसा ऐसा तकनीकी के क्षेत्र में, कम्युनिकेशन के क्षेत्र में एक ऐसा धारा बने जो हाशिए की आवाज़ को सच में रखे। तो ये आज के हकदारी का अधिवेशन का एक ही मकसद। देखिए, ये जो Indian Federation for Social Justice है, इसके तहत हम गाँव जो है आपको अलग-अलग जो है संगठन बनेगा, तो वकीलों का भी संगठन होगा, रिसर्च स्कॉलर का भी संगठन होगा, किसानों का भी होगा, मजदूरों का होगा। चूँकि हम ये इसलिए कर रहे हैं कि हम ये जानते हैं कि जो सोशल जस्टिस वाली पार्टियां हैं जिनको इस मुद्दों को बहुत ईमानदारी से लड़ना चाहिए था, आज वो ईमानदार नहीं हैं और हैं तो बहुत ही नाक बहुत सिकोड़ करके अपना गुणा भाग करके देख रही हैं। इससे तो क्या होगा कि भाई हम तो अधिकार के लिए मिलेगा तो, लेकिन बहुत ही जिसको हमारे कहते हैं राटन छाटन मिलेगा। हम सच में जो हम जिसके लिए हमारा लेजिटिमेट शेयर है वो कभी भी नहीं मिल पाएगा। तो हम चाहते हैं कि ये जो संगठन के तहत इकट्ठे होकर के सारे लोग S C S T O B C, इस संगठन का एक मुहिम ये भी है कि जो हमारा शक्ति है, हमारी जो ताकत बिखरी हुई है, उन सारे संगठनों को एक प्लेटफॉर्म पर लाएं और जो उनके अपने संगठन हैं उन संगठनों के बीच में एक एकता का बना करके उन संगठनों को साथ लेकर के बड़ा एक प्रेशर और जो है सामाजिक ग्रुप तैयार करें अपने मुद्दों के साथ, ठोस मुद्दों के साथ। और जब हम ये मुद्दे देश के स्तर पर आप लोगों के जरिए रखेंगे तो ये जो पॉलिटिकल पार्टियां जो अपने बच-, बचने से कतरा रही हैं तो ये, ये भी आएंगी, क्योंकि वोट तो इन्हीं से लेना है। तो मतलब गोलबंदी का मतलब ये है कि जान लीजिए कि जितने भी पावर के जितने भी सेंटर हैं, चाहे ग्राम प्रधान से लेकर प्रधानमंत्री तक का, हमारी इस संगठन की एक ही भूमिका होगी कि हमें सत्ता तक जाना है और सत्ता तक पहुंचाने का एक ही रास्ता है वोट। और वोट है हमारा बिखरा हुआ, तो हम उन सारे बिखरे हुए वोट को एकजुट करेंगे।
जैसे ये क्लेम तो कर रहे हैं कि ओबीसी हैं, लेकिन ये क्लेम कभी नहीं करने का हम ओबीसी की वजह से आए हैं। अगर ये ये क्लेम कर दें तो भाई आप हमारा सत्ताईस से बावन परसेंट दे दीजिए वोट। तो
लेकिन ओबीसी ओबीसी का वोट मिल रहा है।
नहीं, ओबीसी को वोट मिला, मैं कह रहा हूँ इनके पास कोई वोट नहीं है, भाजपा के पास कोई वोट नहीं है। इन्होंने ओबीसी जातियों को मीडिया के माध्यम से कन्विंस किया और कहा कि हम आपको हक देंगे, आपको भागीदारी देंगे, आपको न्याय देंगे। आप बता दीजिए कि जो जाति सत्ता और संसाधन में ओवर रिप्रेजेंटेड, ठेका पट्टा से लेकर के कारपोरेट धंधा उद्योग कारपोरेट सब उनके हाथ में, उसको आपने 10 परसेंट दे दिया। एक बता दीजिए, एक नीति बता दीजिए भाजपा की जो यह कही हो कि भैया इस नीति के तहत हम ओबीसी के बच्चों को इतना परसेंट भागीदारी इस महकमे में देने जा रहे हैं। दस परसेंट रिजर्वेशन के माध्यम से देश के जितने भी संस्थान हैं उसमें आपने अपर कास्ट को तो दे दिया। आप बताइए एससी को इस सरकार ने क्या कौन सा योजना लाई है एससी के लिए, कौन सी पॉलिसी बनाई है? जिस तरीके से ईडब्ल्यूएस पॉलिसी इन्होंने अपर कास्ट के लिए बनाई है, आप बता दीजिए ओबीसी की कौन सी पॉलिसी आई है जिससे ओबीसी के बच्चों को जो है हकदारी मिल रही हो। हक तो आप ईडब्ल्यूएस के दे रहे हो और हमको वोट ले रहे हो, हमारा हमारा वोट ले रहे हो, शासन हम पर कर रहे हो और हमें राशन है, आज राशन मिल रहा है, कल बंद कर दोगे तुम, लेकिन रिजर्वेशन दोगे तो बंद नहीं कर पाओगे, कोई भी सरकार बंद नहीं कर पाई। तो ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन आप देख लीजिए, सामाजिक न्याय की झंडा बरदार पार्टियां हैं वो भी नहीं बंद करेंगी जब वो सत्ता में आएंगी। लेकिन मैं कह रहा हूँ इसी तरह से क्या पिछड़ों को भी बावन परसेंट मोदी जी देंगे ओबीसी रिजर्वेशन? क्या दलितों को भी जो उनकी आबादी सत्रह परसेंट करीब हो गई है, दो परसेंट बढ़ा करके सत्रह परसेंट रिजर्वेशन किया जाएगा? क्या आदिवासियों की जो आबादी है जो साढ़े सात से जो आज आठ परसेंट साढ़े आठ परसेंट हो गई है जनगणना के हिसाब से, इक्कीस की जनगणना जो अभी रुकी है उसके हिसाब से जो है अभी होना है, उसमें ओबीसी को लिस्ट करेंगे कि नहीं करेंगे, ओबीसी की जनगणना करेंगे कि नहीं करेंगे? ये किया अगर ओबीसी का आप, मैं कह रहा हूँ आप रिजर्वेशन दस परसेंट दिए, हमारा गिनती ही कर लीजिए माननीय मोदी जी, आप हमारे ओबीसी गिनती कर लीजिए और यही बता दीजिए किसके पास ट्रैक्टर है, किसके पास जो है कितनी सीलिंग ज़मीन है, किसके पास किन जातियों के पास रोजगार है और किन जातियों का पार्टिसिपेशन सत्ता और संसाधन में कितना हुआ है, इतना ही बता दीजिए। उसके बाद तो हम लोग खुद ही ले लेंगे। आप बस बता दीजिए कि जैसे लुटेरे जो लोग होते हैं ना, वो बहुत अच्छी से बहुत तेज़ी से इकट्ठे होते हैं क्योंकि लूट की योजना बनाते हैं। हम लोग जो है किसी को लूटना नहीं चाहते हैं, किसी को खदेड़ना नहीं चाहते हैं कि भाई जो है ये समाज को मार देना है, इस समाज को जो है भटा देना है, इस समाज को भगा देना। हम चाहते हैं कि जो BABASAHEB द्वारा बनाए संविधान में जो हमारे शेयर हैं, जो प्रोमिसेस हैं, वो मिल जाएं। उसके लिए आपको एकजुट होना पड़ेगा। एकजुट होने के लिए चेतना की ज़रूरत है। तो वो जो चेतना फैलाने का काम बहुत कम हो रहा है, ये Indian Federation for Social Justice है या SC ST का ऑर्गेनाइजेशन है, ओबीसी के जितने ऑर्गेनाइजेशन है, उनके ज़रिए हम चेतना फैला रहे हैं, अपने लोगों को एकजुट कर रहे हैं। बेसिकली सारे प्लेटफॉर्म एकजुट करके जो हमारी शक्ति बिखरी हुई है उसको अब उस सारे बिखरे हुए ताकत को एकजुट करके हमें अपने लोगों की, जो हमारे बात को रहनुमाई करने वाले लोग हैं, हमारे मुद्दों को आगे रखकर लड़ने वाले हैं, उनकी बात करना है। मैं कह रहा हूँ कि जैसे BJP ने आप 80 उत्तर प्रदेश के 80 रिजर्व सीटों पर मैक्सिमम जो है BJP के लोग जीत के आए हैं, वो 80 लोग क्या कर रहे हैं? तो वही कांसीराम का चमचा युग याद आता है कि ये आप दे तो रहे हो लेकिन प्रॉक्सी लीडरशिप खड़ी हो रही है, एक्चुअल लीडरशिप खड़ी नहीं हो रही है। एक फेक लीडरशिप खड़ा रहा, जाटों में एक जाट का एक फेक जाट खड़ा कर रहे हो, यादवों में एक फेक याद खड़ा कर रहे हैं, दलितों में एक फेक दलित खड़ा कर दे रहे हो, ताकि जो एक्चुअल दलितों की लीडरशिप है उभर कर न आ पाए, जो एक्चुअल किसानों की लीडरशिप है उभर कर न आए। तो ये सोशल जस्टिस हमको चाहिए, लेकिन सोशल जस्टिस अपने नेतृत्व में चाहिए, अपनी सरकार में चाहिए। हमको पता है कि जब तक हमारी सरकार ना आएगी, ये सोशल जस्टिस बहुत ही व्यापक, व्यापक टर्म है। सोशल जस्टिस जो है एक महकमे का नहीं है, बल्कि सोशल जस्टिस आपके परिवार से लेकर के महकमों तक जाता है। तो ये, ये डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ कंट्री का जो इंस्टीट्यूशन है, इसको लोकतांत्रिकरण का और विकेंद्रीकरण का भी क-, कोशिश है। सोशल जस्टिस का एजेंडा, ताकि हर जातियों तक उसका शेयर पहुंचे और हर जातियां मिल करके एक सम-, एक समेकित भारत बनाएं। अगर सब जातियों का सहयोग, मान लीजिए बताइए, रोड हम बना रहे हैं, सड़क हम बना रहे हैं, शर्ट पैंट हम सिल रहे हैं, कोट पैंट हम सिल रहे हैं, रुई हम पैदा कर रहे हैं, कॉट-, सूत हम, कपास हम बन रहे हैं, बाल हम काट रहे हैं, खड़ंजा हम बिछा रहे हैं, भवन हम बना रहे हैं, मेट्रो हम बना रहे हैं, बिल्डिंग हम बना रहे हैं, और हमारा कहीं का कोई ले-, नाम लेवा नहीं है। क्यों नहीं है भाई? यूनिवर्सिटी हमने बनाई, आज से 40 साल पहले, 50 साल पहले दिल्ली यूनिवर्सिटी हमारे लोगों ने बना के चले गए, उनके बच्चों का एडमिशन नहीं था। सारी ईंट हमारी रखी है। वो अयोध्या मंदिर बन रहा है, उस मंदिर में आप देखिए कि जो पत्थर काटने वाले कौन है, हमारे हैं, ईंट पाथने वाले हमारे हैं, ईंट जोड़ने वाले हमारे हैं, राजमिस्त्री हमारे हैं, और चिकनाई करने वाले जो है, प्लास्टर करने वाले हमारे हैं, संगमरमर लगाने वाले हमारे हैं। और जब चिकना देंगे, सब कुछ बना देंगे, मंदिर बन जाएगी, घंटा बनाने वाले ठठेरे हमारे हैं जो पीतल गला के घंटा बना रहे हैं, दरवाज़ा, कुर्सी मेज तखत दरवाज़ा बनाने वाले हमारे हैं। जब सब कुछ बना कर हम दे देंगे तो आ जाएंगे वहाँ पर जो है मंदिर मैनेजमेंट कमेटी, और बैठ कर सारे कब्जा कर लेंगे, दान पेटी कब्जा करने। मंदिर हमने बनाई, ज़मीन हमने बनाई, नींव हमने खोदी, मंदिर बना के बना दिया, फिर भी बा-, बाहर से एक बा-, बाहरी आ जाता है जो है, अ, बह-, बहरूपिया, और उस पर बैठ जाता है और हमको लाइन में लगाता है। नारियल हमारा, चुनरी हमारी, गुड़ हमारा, आपका प्रसाद हमारा, दुकान मिल जाता है वहाँ के इर्द गिर्द बनियों को, हमारे लोगों को दुकान नहीं मिलती।
मंदिर हम बना देंगे, हम लोग लाइन में लग करके जाके चढ़ावा चढ़ाते हैं और मंदिर हम नहीं चलाते हैं। जब मंदिर हम बनाए तो हम नहीं चलाएँगे भाई मंदिर। तुम कहाँ से आ जाते? मूर्ति हमने बनाई, सब कुछ हमने बनाया मंदिर का, मस्जिद का सब कुछ हमने बनाया, गुरुद्वारे हमने खड़ा किए, हमारी मेहनत पे खड़े हुए हैं, हमारे श्रम पर। इनको तो ईंट पाथना नहीं आता। मंदिर में प्राण कौन है? हम हैं। और हमारे प्राण जो है हर करके तुम पत्थर में डाल रहे हो, प्राण हमारे हर रहे हो, खून हमारे चूस रहे हो और उसको तुम जो है पत्थर में डाल रहे हो। प्राण तो हम है ना मंदिर का, जिसने मंदिर बनाया वो मंदिर का प्राण है, और उसका प्राण पखेरु टेटुआ दबा करके बैठे तुम हो, तो हम ऐसे थोड़ी होगा जो है। अब हम उसमें भी कहें कि भाई मंदिर हमने बनाई, नेव हमने खोदी, बिल्डिंगें हमने बनाई, यूनिवर्सिटी हमने बनाई, हॉस्पिटल हमने बनाए, तो हॉस्पिटल में डॉक्टर हमारे क्यों नहीं है, नर्सेस हमारे क्यों नहीं है? सब कुछ हमने बना दिया, कुर्सी में तखत दरवाज़ा लगा दिया, सब टाइल लगा दिया, मार्बल लगा दिया। जागे हैं तभी तो हम हकदारी आंदोलन कर रहे हैं। ऐसे जितने जागे लोग हैं देश में, ऐसे छोटे छोटे बहुत आंदोलन कर रहे हैं। हमारा कोशिश है कि ऐसे छोटे छोटे आंदोलन जो अपने समाज को जगा रहे हैं, उनके बीच में एक पुल बनाने का काम, ताकि उनके बीच में बंधुता स्थापित हो, उनके बीच संवाद हो। दरअसल क्या है ना, हमारे बीच में इतना वैमनस्य ये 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 ब्राह्मणवादी लोगों ने डाल दिया है, जातियों में इतनी फूट डाल दिया है कि एक जातियाँ जो पहले एक खटिए बैठ कर बात करती थी, आज उनमें बात नहीं हो रही है। और जिस दिन हम अपना बात कर लेंगे, हम अपना अपना एजेंडा क्लियर कर लेंगे। हमारे बीच बात नहीं होने दे रही, लड़ाए रहे हैं। एक जा एक भाई को उधर तोड़ ले जाता है, एक भाई को उधर कान में फूंकता है, वो कनफुकवा गिरोह है, देश में काम एक्टिव है। और जिस दिन हमारे भाई सब इकट्ठा हो जाएँगे, आप देखिए हम खेल बना लेंगे। आप देख लीजिए ओबीसी जो है अब्राह्मणिकल है, उसको एंटी ब्राह्मणिकल बनाने की। आप, मैं कह रहा हूँ, आप बोलिए कि बताइए, मंदिर आपने बनाई, नेव आपने खोदी, टाइल आपने लगाई, प्रसाद आप लाइन में लेकर खड़े हैं, आप वहाँ का तुरंत बोले कि नहीं मुझे होना चाहिए। बस वो बात जो उसके जिगर तक है, वो बात उसके जो जहन में है, उसकी करने वाला कोई नहीं है, उसके उल्टा करने वाला लोग है, इसलिए वहाँ तक है। दूसरा चीज़ आप समझ लीजिए कि पूरा मीडिया, जब आप जितने चैनल आप सब्सक्राइब कर लीजिए, चाहे कि कोई भी टीवी आप देखिए, उन टीवी में सारा शेयर कैपिटलिस्ट का है, सारा चैनल से जो जो एजेंडा परोसा जा रहा है वो हमारे खिलाफ है। और हम टीवी जलाते हैं, रिमोट का बटन दबाते हैं, कंटेंट हमारा नहीं है उसमें। तो मैं कह रहा हूँ कि हम इस अल्टरनेटिव मीडिया को या SOCIALMEDIA को एक एक क्रांति के तौर पर देख रहे हैं, और यही हमारे लिए प्राण है और यही हमारे लिए आवाज़ है। इसी के जरिए हम अपनी बात कह पाएंगे। देखिए, जैसे दलित सिर्फ आगे आएगा तब भी बहुजन नहीं बन पाएगा, सिर्फ दलित के आगे रहने से बहुजन नहीं बनेगा। जब ओबीसी भी दलित के साथ रहेगा, आदिवासी भी दलित के साथ रहेगा, माइनॉरिटी भी रहेगा, तब जाके जब फूले जी का जो बहुजन है, कांसी मान्यवर कांसीराम जो बहुजन है, वो साकार होगा। बहुजन नाम का है लेकिन साकार नहीं हो पा रहा है। बहुजन नाम साकार तब होगा जब उसमें SC, ST, OBC और माइनॉरिटी का सामूहिक ताकत होगी, सामूहिक भावना होगा। आज बहुजन है लेकिन बहुजन की आत्मा मिसिंग है।
उसमें से। कुछ लोगों के ज़रिए हैं, कुछ विजनरी लोग हैं जिसके ज़रिए बहुजन का जो संकल्पना और चरितार्थ हो रहा है, लेकिन उसकी गति बहुत सीमित है। जैसे ही बहुजन में सब वर्ग आ जाएगा और एक्चुअल में जो बहुजन बन जाएगा, एक्चुअल में जो छोटू राम कहते थे कमेरा हो जाएगा, जो जगदेव बाबू कहते थे एक्चुअल में शोषितों के बीच में अगर एकता बन जाएगी तो कोई ताकत नहीं बचेगी जो हमारा मुकाबला कर पाए।